हेलो एवरीवन, आज हम ऐसा नाश्ता बनाएंगे जिसे आप महीनों तक आराम से स्टोर करके रख सकते हो, वो भी बहुत ही कम सामान और मिनटों में तैयार हो जाएगा। इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पे आधा कप भुना हुआ चना लिया है जो मार्केट में ईज़िली मिल जाता है। इसे हमें ग्राइंड कर लेना है। यहाँ पे हमने इसे अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। उसके बाद यहाँ पे हमने वन एंड हाफ कप चावल का आटा लिया और चावल का आटा भी आपको मार्केट में ईज़िली मिल जाएगा। इसे अच्छे से छान लेते हैं। उसके बाद जो हमने ग्राइंड किया था चना भी, उसे भी हमने अच्छे से छान लिया है। ये देखिए थोड़ा बहुत निकल ही जाता है। उसके बाद यहाँ पे हमने स्वाद अनुसार नमक लिया है, एक स्पून जीरा लिया है और एक स्पून अजवाइन लिया। यहाँ पे अजवाइन को हमें क्रश करके डालना है। एक स्पून हल्दी लिया है, आधा स्पून धनिया और जीरे का पाउडर है और एक स्पून लाल मिर्च पाउडर है। उसके बाद यहाँ पे हमने वन एंड हाफ स्पून काली तिल लिया है और फोर स्पून ऑयल लिया है। आप चाहें तो लाल मिर्च और भी बढ़ा के डाल सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे हम इसे अच्छे से मिला लेते हैं और यहाँ पे अच्छे से बाइंडिंग नहीं आ रही थी। उसके बाद यहाँ पे हमने थ्री स्पून ऑयल और ले लिया। अब इसे अच्छे से मिला लेते हैं। अब देखिए कितनी अच्छी सी बाइंडिंग आएगी। उसके बाद यहाँ पे हमने एक कप गर्म पानी लिया है। पानी गर्म था इसलिए हमने इसे स्पून से चला लिया। जब हल्का सा ठंडा हो जाए उसके बाद इसे हमें हाथ से मसलना है। हाथ से बिल्कुल सॉफ्ट सा डो तैयार करना है। यहाँ पे हमने आटे को बिल्कुल सॉफ्ट सा डो तैयार किया है। इसे हार्ड नहीं गूँथना वरना हमारी चकली टूट जाएगी। इसके बाद यहाँ पे हमने चकली मेकर लिया है। इसमें हमें अच्छे से ऑयल को ग्रीस कर देना है। यहाँ पे हमने इसे अच्छे से ऑयल लगा दिया है। यहाँ पे हमने स्टार वाला लिया है, इसे अच्छे से सेट कर देना है। उसके बाद यहाँ पे हमने डो का छोटा सा पार्ट लेना है, इसे अच्छे से मसल लेना है। उसके बाद इसे हमें चकली मेकर में डाल देना है। इसे हमें अच्छे से दबा दबा के डालना है, नहीं तो इसमें गैस बन जाएगी। उसके बाद जो बचा हुआ है इसे हमें अच्छे से ढक देना जिससे सूखे ना। अब हम इसे अच्छे से बंद कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पे हमने ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया था। हमारा ऑयल गर्म हो चुका है। अब हम इसमें चकली डाल देते हैं और ये बहुत ही क्विक बन जाने वाला नाश्ता है। इसे हमने डाल दिया है। स्टार्टिंग में थोड़ा सा सॉफ्ट होता है, इसलिए जैसे जैसे पकता जाएगा हार्ड हो जाएगा। यहाँ पे हमारी चकली गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। अब हम इसे निकाल लेते हैं। इसे आप फेस्टिवल पे बनाइए या फिर शाम के नाश्ते में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। उसके बाद जो बची हुई चकली थी उसे भी हमने इसी तरह से बना के तैयार कर लिया है। और ये हमारा क्विक सा बन जाने वाला नाश्ता और इसे आप आसानी से महीनों तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। यहाँ पे हमने अपनी सभी चकलियों को बना लिया है। अब इसे छोटा-छोटा तोड़ लेते हैं। ये हेल्दी भी है और बहुत ही कम सामान में बन के तैयार हो जाता है और खाने में तो टेस्टी लगता ही है। बच्चों और बड़े को सभी को बहुत ही पसंद आने वाला और इसे आप ट्रेवलिंग में भी ले जा सकते हैं। बहुत ही क्रिस्पी बन के तैयार हुआ है। I hope आप सभी को अच्छा लगा और अच्छा लगा please like share subscribe my channel comment. Thank.